Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. आज मैं आपके साथ ज़ीरा आलू की रेसिपी शेयर करूंगी। ये आलू की सूखी सब्ज़ी है जिसे आप ब्रेकफास्ट में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। सुबह सुबह की भाग दौड़ में आप इसे सिर्फ और सिर्फ चार से पाँच मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनती है। ये देखिए, आप इसे ब्रेकफास्ट में या लंच में कभी भी बना के खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनती है ये और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही डिफरेंट भी होती है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर पहली बार आप मेरे चैनल khanahindustani पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। बराबर में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे ये होगा कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आइए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो आलू लिए थे, इसको बॉईल कर लिया था और इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया था। ठंडे हो गए थे ये। ये देखिए, इसके छोटे पीस कर लिए हैं मैंने। छोटे आलू थे तो इसमें से चार पीसेस किए हैं मैंने। आलूओं को आप पहले से उबाल कर रख लीजिएगा बॉईल करके। कढ़ाई में हम तीन टेबल स्पून Oil गरम कर लेंगे और Oil गरम होते ही हम इसमें ज़ीरा डाल देंगे। ये मैंने वन टेबल स्पून ज़ीरा डाल दिया है और वन टेबल स्पून ही ये साबुत धनिया डाला है मैंने। इसको क्रश कर लिया था और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे और इसके साथ ही इसके अंदर वन पिंच हींग भी डालेंगे। वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई है मुझसे, सॉरी। और इसके बाद आलू डाल देंगे इसमें जो हमने बॉईल करके रखे थे। तो इसे हल्का सा भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा ही भूनना है। इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। आलूओं को थोड़ा सा भून लेंगे तो इस पर हल्की सी लेयर आ जाएगी और जब मसाले हम इसमें डालेंगे तो उसकी कोटिंग इसके ऊपर हो जाएगी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो सबसे पहले मैंने ये एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, इसको बहुत ही बारीक काट लिया है, इसमें डाल देंगे और इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें दूसरी चीज़ें डालेंगे। तो सबसे पहले इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने वन टीस्पून डाला है और वन टीस्पून ही मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और वन टीस्पून इसमें Chilli Flakes डाल देंगे, कुटी हुई मिर्चें, और हाफ़ टी स्पून हमने डाला है इसमें हल्दी पाउडर और साथ में ही हाफ़ टी स्पून इसमें Garam Masala भी डाल दिया है। इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स और थोड़ा सा और भून लेंगे। मसालों की कोटिंग पूरे आलूओं पर हो जानी चाहिए। बहुत मज़ेदार लगते हैं ये आलू। इसके बाद बारीक कटी हुई तीन हरी मिर्च डाल देंगे। तो मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है, ना कश्मीरी लाल मिर्च का और ना लाल मिर्च पाउडर का। मैं इसे हरी मिर्च में और Chilli Flakes में ही बना रही हूँ, क्योंकि मैं इसे बिल्कुल डिफरेंट टाइप के बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें रेड चिली पाउडर का यूज़ नहीं करूँगी। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ाने के लिए एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे जो मैं बाद में आपको बताऊँगी। तो आलूओं को हम दो तीन मिनट इसी तरह से भूनते रहेंगे, बहुत टेस्टी बनेंगे ये। तो गैस की फ्लेम हम थोड़ी सी लो कर देंगे और थोड़ा सा पुदीना ले लेंगे। ये मैंने सूखा पुदीना लिया है, इसको मैंने पहले से ही सुखा के रख लिया था, इसे मैंने धोकर सुखा लिया था। तो पंखे के नीचे मैंने इसको सुखा लिया था। इसके बाद हम क्या करेंगे, तवे पे थोड़ा सा इसको और ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये क्रिस्पी हो गया है तो इसको हम बॉल में निकाल लेंगे और इसको हाथ से ही क्रश कर लेंगे। बहुत आसानी से ये क्रश हो जाता है, एकदम पाउडर बन जाता है इसका। ये देखिए।
मार्केट में पुदीने का पाउडर भी मिलता है, आप वो भी ले सकते हैं। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा आलूओं पर। तो पहले हम इसमें डाल देंगे Aamchur Powder 1 टीस्पून, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और 1 टीस्पून मैंने ये Kasuri Methi ली है, इसको भी मैंने क्रश कर लिया था, ये डाल देंगे। और ये पुदीने का पाउडर जो अभी हमने बनाया था ये डाल देंगे। इन तीनों चीज़ों से बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। तो इसको अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा और भून लेंगे इसको। तो पुदीने का पाउडर भी आप ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बाज़ार से, मार्केट से भी ले सकते हैं। तो ये तैयार हो गया है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे हम। फ्रेश कोरिएंडर लीफ डालने के बाद इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। ये बिल्कुल तैयार हैं आलू, इसको हम डिश आउट कर लेंगे। इसको पहले मैं मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार हुए हैं। तो देखा आपने कितनी जल्दी से ये बनके तैयार हो गए हैं। आप सुबह की भाग दौड़ में इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बस आलू पहले से बॉईल करके रख लीजिएगा। पुदीने का पाउडर भी हम पहले से तैयार करके रख सकते हैं क्योंकि वो ड्राई होता है, इसको स्टोर कर सकते हैं। तो सुबह सुबह उठिए और पाँच मिनट में आप ये लंच तैयार करके बच्चों को दे सकते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर पहली बार आप हमारे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं हेल्दी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करती रहूँगी। Okay, bye.